हाई एवरीवन, हाव यू ओल, वेलकम बैक टू माई चैनल और आज मैं आप लोगों को दिखाने वाली हूँ जो मैंने घर पे हमारे आम से तयार किया है हमारे घर पे बहुत सारे आम है यानि चातीन पेड़ है उसके बहुत सारे आम आते हैं जिसका हमें कुछ तो सोलूशन डूमना होता है कि उसे स्टोर करके कैसे रखे क्योंकि स्टोर करने के लिए उसके लिए अलग से प्रोसीजर होती है आम को निकाल के उसको बॉइल करके फिर स्टोर करके रखना बड़ता है जैनि पल्प मैंगो का पल्प वो मैंने बनाया है तो वो आपको दिखाती है सो ये देखिए ये हमारे घर के आम थे ना उसको मैंने boi poop करके कुकर में boiil किया और उसका pulp निकालके इस तरी के से store करके रखा है जैनि इसे अच्छे से उबाला है और वह pulp इसमें store करके रख दिया है ताके हम साल भर पूरी साल तक उसे खा सके और जैसे कि mango milkshake वगेरा हम बनाते न तो उसमें हम इसे add कर सकते हैं तो इसमें मैंने limited sugar डाली है जब हम अगें यानि preparation करना है तब हम इसमें और sugar डाल सकते तो अभी मैं इसका mango shake बनाने वाली हूँ इस लेट में शोयू हमारे आम अपर यह हे हमारे घर के आम तो इसमें से बहुत सारे आम नेकल boy करके उसका फॉल्फ निकालके रख दिया कि और यह अभी पकने वाले है पके नहीं यह पूरे पकने के बाद इसका भी पर निकालेंगी अभी मैं बना रही हूँ इसका mango shake तो मैंने यहाँ पर लिया है दूद यह हमारा चितर्ड़ी का गाय का दूद लिया है पहले डाला मैंने दूद दूद में डालोगी पर्ल देखिए यह ओरिजनल mango का कलर है इसमें कोही भी added preservative अगेरा कुछ भी नहीं है इस तरीके से यह घर का आम का mango shake बुद कर्वें कोफें यहम परीघू हुआ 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 है तो मैं ये फ्रीज में स्टोर करके रख दिंगी ही बार-बार बनाना पड़े अल्रेडी पल्प में शुगर है लेकिन जो डूध है वो डाला है इसलिए मैं शुगर डाल रहीं थोड़ा सा छे चमच मेंने शुगर डाली है पालना पुगर रही हम रख लगिरफ है प्राव नियंदान ल होगा सकते हमिए लाव मरूद राते हम के रिए, लाव में हमिए्टपर के लियाउने टानाव सकते हमिए्टने टेटी कि लाव में मुड़ा एप ढूते हमिए वर आज़ बाते हैं तड़ा, रेडी, एक पोटो ले ले ले, तिको, तो ये हैं, मैंगो शेक, जो मैंने बनाया, खर के आमों से, घर की आमियों से, इसके लिए, मुझे ये एक्छुली चाहिए था, ठीक है, एक दो मिनिट, तो मैंने न, ये नए कप लाए है, परसो, तो उसका उलगाटन करती हूँ, इस तरीके से, ये लेके, तो ये है, मैंगो शेक, हमारे घर का मैंगो शेक, सूपर्ब, अल्टिमेट, डायेट कैसे कर रही हूँ, देखिए, फ्रूट का जूस पिके, शेक पिके, बहुत ही अच्छा बनाए, पूरे साल खाने के लिए, ये पलफम बनाते है, ये रिखिए, ये आप पूरे साल तक खा सकते है, इस पलफ को एक बार बनाके रख दो, ये पलफम बना, इसमें मैंने इलाई ची पाउडर होगरे सब डाल के रख दिया है, फ्रीज में स्टोर करने के लिए, मस्ता, चरा तमग वीडियो अब डेस, लाइक, शेयर आणी चानल ला सब्सक्राइब करा, आणी की बगई नभी लेक, पैंट में इतले लिया है, जे मैं मदर्स डे होता ना त्या दियूची में पैंट इतले ही, इतले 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 लोकल शॉप मजग इतले रिडिशर उपाईला, चलो तो फिर रखती हूँ, और वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक, शेयर औ क्कुर्सक्राइब करना मतभू धी गा, बाई, लव याँ